प्रचार का भूखा एक आदमी है आज हम इस राकेश टिकैट का कच्छा चिठा भी खोलेंगे इस टिकैट वो है जिसने रामंदिर का विरोध किया था लेकिन ये राकेश टिकैट वो है जो औरंजेब की मजार पर माथा टेकने गया था इतनी करता मैं नहीं जानता लेकिन इस व्यक्ति के पास देश के चार राजियों और 13 शहरों में संपत्ति है बारत के प्रदान मंतरी के पास अपनी गाड़ी नहीं और जो किसान नेता है उसके पास गाड़ीओं का शोरूम है दोस्तों तो स्वागते आपके अपने चैनल जालें दुनिया में तो आज वीडियो देखके आपको बड़ा आनदाने वाला है हाला कि मैं तो यह कहना चाहरा हो कि जो राकेश टिकेट के समर्तंग भी है वो भी अगर इस वीडियो को देख ले तो उनकी भी आके खुल जाएगी क्योंकि आज डिबीट में अशुक श्रीवास्तों ने राकेश टिकेट यहां की सरकार क्या लग रहा है बंगला देश में 15 साल से जो आदमी सत्ता पर काभी यह विपक्स के नेता साब जय लुवए बंद है तो यही तोरस होता है अब वे सारे बंद है उन्हें भागने कहा दिया जारे बंद है यह यहाल यहां होगा यह डूंडे नहीं मिल देग नहीं तो 25 लाग आए थी भी थे यह सारा का सारा काम उसी दिन निमट जबता केस यह शर्मनाग बयान राकेश टिकैट का है और सिर्फ वो इतने पर नहीं रुके उन्होंने इसके बाद भी कुछ खुलासे किये मुझे नहीं मालूम वो खुलासे कितने सही हैं वो बड़ब बोलापन राकेश टिकैट का था या फिर दरसल उन्होंने कुछ खुलासा किया है लेकिन राकेश टिकैट ऐसे अकेला आदमी नहीं है इसके पहले राकेश टिकैट ने तो अब यह बयान दिया है इसके पहले देश में कॉंग्रेस के कुछ ने था समाजवादी पार्टी के कुछ नेता. इसी तरह के बयानों को दोहरा चुके हैं कि भारत को बंगलादेश बनाना है. भारत में भी जो बंगलादेश में हुआ उसे रिपीट करेंगे. अच्छा जहां तक राकेश टिकेट की बात है वैंसे ये भी बतादू मैं. क्योंकि ताजा बयान राकेश टिकेट का है उसी संदर में हम आज ये चर्चा भी कर रहे हैं राकेश टिकेट बेसिकली प्रचार का भूखा एक आदमी है उस आदमी को हमेशा टेलिविजन पर अखबारों में अपना नाम छपने की उसकी हवस है वो हर चीज़ पर बयान देता है उसने पिछले दिनों अगनिवीर पर बयान दिया उसने पिछले दिनों जब वोड़ आया तब उसने कानून आया तब उसने बयान दिया उसने उलमपिक पर बयान दिया विनेश फोगाट पर बयान दिया और इसलिए उसने सोचा बंगलादीश पेचतारा का बयान दिया जाए, बलातकार पे बयान दिया जाए, कुछ सुर्कियां मिलेंगे, सुर्कियां तो जरूर मिल रही है, लेकिन आज हम इस राकेश टिकैट का कच्चा चिट्था भी कोलेंगे, आपको इसके असली चेहरा भी देश के इस परतिष्टी चैनल, जो हमारे सरकारी चैनल है, उसको देख रहे हैं, लेकिन जिस बहासरा का परियोग आपने विपक्षी दलों के लिए और सामाजिक संगठनों के लिए किया, मुझे उससे आपकती है, कि हमारे पूर्वज तो वो थे, जो छोटी-छोटी बा तरीके से अपनी बातों को रखते हैं, और आप दंगई और प्रोसीर में और ये कहना उचित नहीं है, क्योंकि हमारे जितने अंदोलन होते हैं, वो सब सांति पूर्वक होते हैं, और उनको कहांधिवादी तरीके से हम करते हैं। आप बोली, आप मुझे कहिए बत्तमीज, आप मुझे कहिए दंगई, मुझे कोई अतराज नहीं हैं। लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ, तीसरी बार कह रहा हूँ, जो इस देश को बंगला देश बनाना चाहते हैं, मेरे लिए वो दंगई थे, दंगई हैं, दंगई रहेंग पता नहीं क्या कर लेते, तो ये लोग एक्सपोज कर रहें देश के सामने, और मेरा काम है एक पत्रकार के रूप में एक्सपोज करना, मुझे हरानी है, मुझे हरानी है, आज सच मुझे मीडिया को आज राकेश टिकेट की असलियत पूरे देश के मीडिया को देश के सामन और मैंने आज राकेश टिकेट को मैं तो राकेश टिकेट को भी मंच दे रहा था मैंने अपने guest coordination का लाई है 10 minute के लिए उनको बड़ा one-to-one करने का shock है नहीं तो मैं आज राकेश टिकेट आते तो मैं आज उनको बताता one-to-one बताता उनको दिखाता उनकी हैसित और मेरे पास उस से पहले मैं आगे बिढ़ू चौदरी सावित वली मेरे पास एक रिपोर्ट है, मैं शाहतू हूं देश की जनता को जानना चाहिए रुखिएगा मैं आूंगा टुर्इंची एक मिनट क्योंकि मुझे लगता है ये देश की जनता को जानना चाहिए राकेश टिकेट कौन है उसके बारे में जान लीजिए जिन लोगों का समर्थन करने वाले वो भी जान ले ये राकेश टिकेट वो है जिसने राम मंदिर का विरोध किया था लेकिन ये राकेश टिकेट वो है जो औरंग जेब की मजार पर माथा टेक ने गया था आप समझ ये किस तरह का व्यक्ति है राम मंदिर का विरोध किया सनातन धर्म को गालियां दी बताब सनातन का अपमान किया कि ये मंदिरों में लोग ऐसे जाते हैं ये होता है लेकिन उसके बाद औरंग जेब की मजार पर माथा टेक ने गया ये वो व्यक्ति है राकेश टिकैट जिससे पूछा गया कि आपके आंदोलन में बेंडर वाला की तस्वीर पहन के टी-शिट पहन के लोग आए तो इस राकेश टिकैट ने का था हाँ उसे तो लोग संत मानते हैं मान सकता देखते रहिएगा ये वो राकेश टिकैट है जो नेता हुआ नहीं गया राकेश टिकैट को एक बार चिंता नहीं हुई क्योंकि वो राकेश टिकैट क्योंकि कॉंग्रेस के इस वक्त नाम पिर राजनीती कर रहा है इसलिए जो है करनाटक में जाते है तो उसको जो है जो कॉंग्रेस से जो सांटगाट है ना वो फिर धरी रह जाती ममता बेनर्ट जी का भी आज सपोर्ट इसलिए किया देश के खिलावरू किया सावित मली सुनिये सचा ही बोल रहा हूं सुनिये तस्वीरों तो दिखाईएगा बारासो किसानों के परिवारों का दर्द आप जानने के लिए गए थे तो तस्वीरों तो मुझे जानता मैं नहीं जानता लेकिन इस व्यक्ति के पास देश के चार राज्यों और तेरा शेहरों में संपत्ती है चार राज्यों और तेरा शेहरों में संपत्ती है और संपत्ती भी क्या क्या है शोरूम है इट के भटे हैं महंगी महंगी गारियों के शोरूम है लगजरी गा कैट की मेरे पास जो रिपोर्ट है उसके अनुसार असी करोड इसके पास संपत्ती है जबकि 2014 में जब चुना हुआ था सोचिए का ये भी देखिए 2014 में जब चुना हुआ था और चुनाओ के समय जब इनकी जबाने जब तुई थी दो बर चुनाओ लड़ा दोनों बर जबाने जब तुई तब इसने जो अपने संपत्ती का व्योरा दिया था साड़े चार करोड रुपे दिया था और अब ये तो दिख गई आपने कभी मानिया देश के ग्रय मंत्री की संपत्ती का व्यूजागर करें की 24 से पहले क्या थी और आज क्या है और मानिया परदान मंत्री जी की पहले क्या थी और आज क्या है का शोरूम है उसके बाद आप कह रहे हैं कि किसानों की बड़ी अरे अगर राकेश ठिकेट जैसे किसानों को भी बता दें राकेश ठिकेट बता दें बाकी किसानों को भी कि 4.80.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000 बारा सू किसानों का दर्द जानने के तें साविछ मलिक चैलेंज कर रहा हूं एक तस्वीर दिखाईए आप सब लोग डवल सेंडर हैं सिर्फ भारत में दंगय करना चाहते हैं बारत में दंगय करवाना चाहते हैं सिर्फ इसलिए क्योंकि आप बैचता सप्ता की मलाई खाना चाहते हैं आप दंगाई हैं बंद कीजिए इन किया वीडियो में अंतर्ग बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यावाद उमीद्य आपको यह वीडियो पसंद आए होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आती तो एक लाइक किजिए कमेट किजिए और अगर आपको एंकर अशोक श्री वास्तों के बारे में अपनी कुछ राय रखने हैं तो कमेट शिक्षन में सरु बताइए हम आपसे जल्द मुलाकात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में